Hello everyone, welcome to today's update, sorry update थोड़ा लेट है, आज मैं ट्रेड नहीं कर रहा हूं, आज हमारा संडे है and हमें पता है कि संडे को क्या होता है, संडे को हमारा weekly closing होता है, तो साड़े 5 बजे हमारा weekly closing है, जिसका मैं इंतिजार कर रहा हूं, इसलिए हम जादा ट्रेड नहीं कर रहे हैं, but I can still share some trade setups with you guys, और आप trade करना चाहते हो, तो you can follow these if you like, चलो चलते हैं, चार्ट ही साइट इन देखते हैं market में, आज क्या चल रहा है, तो यह है Bitcoin का chart right now and अगर आप इसको observe करोगे and कल क्या हमारे chart को observe करोगे, तो मैंने आपको बोला था कि हम एक short term bullishness देखके चल रहे है market में and कुछ इस तरीके का pattern हमें देखने को मलेगा, तो same chart अगर हम आज observe करें तो आपको दिख रहे हैं कि हम यहां से उसी pattern में ऊपर जाना start करें and यहां आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके का ही pattern हमें देखने को मल रहा है, तो इस range में हमारा Bitcoin अब move करने लग गया है but यह range जादा दि यानि कि एक spike आने वाला है Bitcoin के price में, अब यह spike उपर जाएगा या नीचे जाएगा वो depend करेगा हमारी weekly closing में and that's why I am waiting for that weekly closing, अगर हम indicators को देखें तो आपको देख रहा होगा कि यह indicators बहुर बात change हो रहे हैं, आप देख रहे हो कि यहां पे किसी को लगा होगा कि यह cross करने वा में क्या ideas दिखने हैं trading के लिए है, तो सबसे पहले तो current chart पे देखोगे 4 hours के, यहां पे हमारे पास दोनों MA यहां पर टकराने लग गए है, जैसा कि मैंने आपको इस area में बताया था कि MA से वापस टकराएगा क्योंकि MA से दूरा दूर रहे नहीं पाता है and बार बार इसमें में spike देखें BTC में and वो spike इस MA के ऊपर close हो जिससे हमारा weekly चार्ट है वो भी थोड़ा अच्छा देखने लग जाए and वो भी हम 20 MA के ऊपर close करें 20 MA के ऊपर last time जो हमारा close वा था चार्ट तो हम 8 November पे थे तो यह बहुत important है uptrend maintain करने के लिए and इसके ऊपर एक अच्छी closing हमें BTC को अगर हम discuss करते हैं और trade patterns या और trade ideas पे तो यह हमारा 4R का idea जो कि हमने आपको दो दिन पहले की वीडियो में दिया था जिसमें हमने bear flag breakout आप से बात की थी और उस ताइप का bear flag breakout अगर हम देखें तो यहां पे वो ढंग से follow हो रहा है although हम इतने उपर तक नहीं जा पा रहा है support जो हमाने 42,000 से 42,400 के बीच में वो भी अच्छे से काम कर रहा है और हमारी जो final trade idea की साइट चलते हैं यह हमारा bullish trade idea है और मेरे साब से यह वाला workout करेगा अगर तो बहुत अच्छा हम all time high की साइट जाता बाद देख सकते हैं Bitcoin को अगर आपको याद होगा तो this is called a cup and handle to cup and handle pattern है सारी conditions यहां satisfy हो रही है और यहां पर हमें daily के time frame पर देखने को मिल रहा है तो अगर हम कुछ दिन यहां पर बिताते हैं इसी area पर बिताते हैं फिर ऊपर जाना start करते हैं तो यह cup and handle लंग से validate हो जाएगा और हमें एक BTC में बहुत अच्छा upside देखने को मिलेगा तो यह decent हमारा risk to reward ratio है अगर indicators को हम यहां पर observe करें तो cup and handle हमें क्या दिखाता है कि यह वाला जो MACD है यह नीचे की side है और यह थोड़ी दिनों में parallel जाएगा basically कुछ इस तरीके का movement हमें देखने को मिलेगा MACD से and roughly हम यहां पर कहीं cross करेंगे and अगर आप देख रहे हो अगर यह MACD का movement as predicted जाता है तो हमारा जो Bitcoin का movement है वो भी कुछ इस तरीके से जाएगा and cross होते ही वो एक अच्छा pump ले लेगा and that's why हमारा cup and handle possible होने के chances यहां पर बढ़ जाते हैं को नजर में रखते हुए आज मैं ज्यादा ट्रेट नहीं करूंगा अपने SIP investments बस करूंगा क्योंकि बीटी सी हो सकता है local bottom hit कर रहा हो there is a good chance कि अगर आज मैं थोड़ा सा invest करता हूं तो I can make quick profit on it तो उसके accordingly मैं यहां पर trade करूंग I will not be doing some long and short leverage trading इस market में बहुत ज्यादा जाते है तो भी आप बहुत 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 जाओगे तो that's why risk is not worth it so that is it for this video guys thank you for watching and remember कि हमेशा आपको trade करना जरूरी नहीं होता है कभी-कभी sit-backs and relax and just chart observe करो and लेको market में क्या हो रहा है thank you for watching अगर आपको इसी short to the point videos अचे लगती है तो please like करना ना भूले I'll see you in the next video जाते है